Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं KitchenStand के बारे में। कुछ बातें ऐसी जो KitchenStand लेते टाइम पे आपको ध्यान में रखनी चाहिए, मटेरियल कौन सा होना चाहिए, किस तरीके के वायर का स्टैंड लेना चाहिए और किस साइज का लेना चाहिए, सारी डिटेल आज वीडियो में डिस्कस होने वाली है। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि जो डिटेल्स आपको मैं यहाँ पे इस वीडियो में बताने वाला हूं उसके बाद आपको शायद किसी वीडियो का रेफरेंस लेना ही ना पड़े। तो यहाँ पे आज मैं आपको डिटेल बताने वाला हूँ KitchenStand के बारे में। तो चलिए सबसे पहले मैं एक यहाँ पे आपके सामने KitchenStand दिया हुआ है। अगर इसके साइज की मैं बात करता हूं तो इसकी हाइट है 18 इंच, इसकी जो चौड़ाई कह सकते हैं, जिसकी जो विड्थ कह सकते हैं वो भी 18 है। तो 18 बाई 8 का ये स्टैंड है जो आपके सामने मैं डेमो के लिए आपको दिखाने वाला हूं। और एक चीज़ और बता दूं, इसके मटेरियल, डिज़ाइन, साइज, हर एक चीज़ के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। तो आप अपने घर के KitchenStand को लेके जो परेशानियां फेस करते हैं तो उससे हटने के लिए, उससे बचने के लिए ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि KitchenStand का मटेरियल क्या होना चाहिए। इंडिया में बहुत कॉमन KitchenStand पहले आते थे जो स्टील की शीट के बने हुए थे। जैसे कि यहाँ पे आपको वायर्स दिख रहे हैं, पतले पतले वायर्स दिख रहे हैं, बट इससे पहले के जो स्टैंड्स होते थे वो आपको प्रॉपर शीट में मिलते थे, जिसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती थी उन BartanStand में कोई भी चीज़ आप लगा नहीं सकते थे प्लेट के अलावा, बाकी आपको सिर्फ रैक्स मिल जाती थी जिसमें आप ईजिली रख सकते थे। दूसरी प्रॉब्लम उसमें फेस करनी पड़ती थी आपको कि वहां पे क्या होता था, कम से कम 80 टू 100 स्क्रूज लगे रहते थे, हर जगह से स्क्रू टाइट करने पड़ते थे। और उसमें क्या होता था कि जब समय हो जाता था तो वहाँ पे स्क्रू कभी ढीले हो रहे हैं, कभी गिर जा रहे हैं, तो वो इश्यूज फेस करने पड़ते थे। और तीसरा इशू ये रहता था कि कभी भी आपके बर्तन गीले रहते थे, सूखते नहीं थे, और आपको अगर उसमें लगाना पड़ता था, पड़ जाता था तो यहाँ पे साइड में वाइटनेस सी लगने लगती थी, जो कि BartanStand को हेल्दी हाइजीनिक नहीं रख सकते थे और गंदगी ज़्यादा भर जाती थी, उसको हम वॉश भी नहीं कर सकते। तो इतनी सारी प्रॉब्लम जो फेस करनी पड़ी। तो आजकल ट्रेंड है वायर के BartanStand का। अब कौन से वायर आपको लेने चाहिए या किस प्रकार के लेने चाहिए उसको भी मैं बताता हूं। देखिए वायर भी दो तरीके के आते हैं। एक दिखता होगा आपको काफ़ी मोटा सा वायर दिखता है जो अंदर से खोखला होता है, और यहाँ पे जो आप मैं आपको BartanStand दिखा रहा हूँ इसमें जो वायर हैं वो पूरे ठोस वायर्स हैं, प्रॉपर सॉलिड वायर्स हैं जिसमें कहीं भी अंदर की तरफ स्पेस नहीं है। अब उसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है वाले KitchenStand का कि जो वायर्स होते हैं उसमें क्या करते हैं, वो ऊपर से बंद करने के लिए अगर स्टील लगा दे रहे हैं तो ठीक है, अदरवाइज क्या होता है अगर ऊपर से प्लास्टिक या खुला छोड़ दिया है तो वहां से कॉकरोचेज या गंदे या कोई भी इंसेक्ट अंदर जा सकता है जो आगे चल के हमारे बर्तनों पर चढ़ के उनको धुलने के बाद भी गंदा कर देगा। तो यहाँ पे हमेशा दो बातों का ध्यान रखिए, अगर आपको इस टाइप का BartanStand मिल रहा है जिसमें सॉलिड वायर्स का यूज किया गया है, क्योंकि जनरली हमारे ModularKitchen हो गया या नॉर्मल किचन हो गया, हर जगह इस टाइप के स्टैंड्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहां पे हमेशा ध्यान रखिए आप बिल्कुल सॉलिड वायर का स्टैंड लीजिए। ऐसे वायर का स्टैंड ना लीजिए जिसमें आपको देखने में बहुत ज्यादा मोटा लग रहा है बट वो अंदर से खोखला होता है। तो पहली चीज।
दूसरी चीज़ ये है कि उसमें क्या होता है कि जो खोखले वाले वायर्स होते हैं उसमें होल करके इस टाइप की जो पतले पतले वायर्स होते हैं उसको अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है। तो उससे भी वही प्रॉब्लम आती है कि आगे चल के ये बजने लगते हैं, मतलब इसमें हमेशा साउंड आती है। जैसे कि अभी मैं इसको पूरा इस तरीके से कर रहा हूँ तो कोई साउंड नहीं आ रही है, मगर अगर वो वाले होंगे तो उसमें अपने आप झंझनाहट की साउंड आने लगती है। तो उस चीज़ में भी हमेशा ध्यान रखिएगा कि ये वाले Bartan stand बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होते हैं। अब यहाँ पर इस Bartan stand में क्या खासियत है और क्या-क्या ड्रॉबैक्स आ सकते हैं वो मैं बताता हूँ। देखिए, सबसे पहली चीज़ है ये Bartan stand जो है, मैं आपको बता दूं, ये आप अपनी मर्जी से बनवा सकते हैं। जो साइज स्ट्रक्चर आपको रिक्वायर्ड हो, जो भी लेंथ आपको चाहिए हो, जो भी विथ आपको चाहिए, जो भी डीपनेस आपको चाहिए, वो आप बनवा सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको, जैसे कि अभी ये तो एक डिज़ाइन मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, इसके अलावा और भी डिज़ाइंस आते हैं जो आगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो और भी डिज़ाइंस दिखाएंगे। तो सबसे पहले ये स्मॉलेस्ट साइज का Bartan stand जो कि बहुत कॉमन होता है, आप नए कहीं पे शिफ्ट कर रहे हैं, आप बैचलर हैं, अलग से रहते हैं, दो से तीन लोग की फैमिली है, बर्तन बहुत ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे ये Bartan stand आपके लिए बहुत आइडियल है। रीज़न बता देता हूँ। सबसे पहले इसमें स्पून रखने के लिए आपको स्पेस दी हुई है, ये देखिए यहाँ पे आप चाहें तो इजीली स्पून रख सकते हैं। पहली प्रॉब्लम आपकी सॉल्व। दूसरी प्रॉब्लम है आपके पास थाली और प्लेट्स होती हैं, तो ये फुल प्लेट थाली के लिए हो जाता है और ये आपका हो जाता है स्मॉल प्लेट्स के लिए, क्वार्टर प्लेट्स के लिए। उसके बाद अगर आपको ग्लासेस रखने के लिए स्पेस चाहिए तो यहाँ पे ग्लासेस का भी स्टैंड ये देखिए कॉर्नर में साइड में दिया हुआ है, और इसमें भी बहुत ध्यान दिया गया कि नीचे से आपको बेस जो है वो इस टाइप से दे दिया है कि ग्लास आपके प्रॉपर अटैच हो जाएंगे, और ऊपर इतना स्पेस दिया है जिसमें अच्छे खासे ग्लासेस आपकी छोटी फैमिली के हिसाब से आ सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको दो फुल फ्लेज रैक्स मिल जाती हैं। एक यहाँ पे ये कंप्लीट पूरी रैक मिल जाती है जिसमें आप बड़े बर्तन या कुकर या कोई भी और चीज़ रख सकते हैं, और नीचे ये मिल जाती है बाउल रखने के लिए, अदर यूटेंसिल्स रखने के लिए जो कि स्मॉलर साइज़ के होते हैं। तो यहाँ पे ये आपको ये चीज़ें स्टोरेज के लिए मिल जाती हैं। इसके बाद आपको हैंगिंग के लिए भी ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये हैंगिंग्स है। अब ये जितने भी हैंगिंग्स हैं ये तो बहुत मतलब ये है कि कॉमन डिज़ाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ, बट इसमें अगर आप चाहें तो अपनी डिमांड के हिसाब से भी ये सब चीज़ें बनवा सकते हैं। जैसे यहाँ पे इस स्टैंड के हिसाब से यहाँ पे ये तीन हैंगिंग्स दी हुई हैं जिसमें आप अपनी सर्विंग स्पून्स लटका सकते हैं और भी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें इसमें चाहें तो लटका सकते हैं। काफ़ी लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे भी हैंगिंग्स लगवा देते हैं, जिसकी वजह से वो टॉवल हो गया या और भी कोई चीज़ हो गई तो आप यहाँ पे भी हैंग कर सकते हैं, तो वो अपने हिसाब से लोग करते हैं। तो यहाँ पे और दूसरी चीज़ मैं बता दूँ, इसमें दो फ़ायदे होते हैं। जैसे कि अगर आप रेंटेड हाउस में रख रहे हैं या अपने हाउस में नहीं है, कहीं रेंटेड में है और वहाँ पर ड्रिलिंग करना मना है, तो क्या होता है काफ़ी लोग की कॉमन परेशानी ये हो जाती है कि यार भैया हमें ऐसी चीज़ ज़रूर रिक्वायरमेंट होती है कि यहाँ पे पीछे की तरफ से आपको जैसे कि यहाँ पे ड्रिल करने के लिए स्पेस तो मिल जाती है, बट अगर आपको ड्रिल नहीं अलाउ है तो आप नीचे से इस स्टैंड को देख रहे होंगे या नीचे से ये रख भी सकते हैं इसको। पीछे से ज़रा सा सपोर्ट दे दीजिए और इसमें नीचे रखने के लिए भी आपको इस टाइप से कॉइन शेप्ड स्टैंड्स मिल जाते हैं, जिसमें ये स्टैंड को प्रॉपर आप कहीं पे भी ईजिली रख सकते हैं। जैसे कि आप ModularKitchen आपका बना हुआ है बट आपको स्मॉल साइज के स्टैंड की ज़रूरत है, तो भी यहाँ पे आपको इस टाइप के स्टैंड्स मिल जाएंगे जो कि आपके ModularKitchen में भी लग सकते हैं, स्मॉल साइज किचन में भी रख सकते हैं। इसके अलग अलग डिजाइन्स आते हैं, जैसे काफ़ी लोग नीचे प्लेट रखना पसंद नहीं करते हैं, वो चाहते हैं कि ऊपर प्लेट रख दी जाए। तो आगे वीडियो में मैं आपको वो वाला स्टैंड भी दिखाऊंगा जिसमें अपर साइड आपको मिल जाएगा। और रिसेंट में मैं आपको बता दूं, ये तो स्मॉलेस्ट साइज है बट इसमें लगभग 15 वैरायटी ऑफ स्टैंड्स आते हैं, अलग अलग साइजेस, अलग अलग डिज़ाइन के, जिसको अगर आपको रिक्वायर्ड होगी तो मैं ज़रूर आगे की किसी वीडियो में दिखाऊंगा। तो यहाँ पे दो बातें और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। मैं पहली चीज़ आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे ये वाली जो रॉड्स होती है ना, ये रस्ट फ्री होती है, इसमें जंग नहीं लगती बिल्कुल, तो ये आप अपने किचन में भरपूर यूज़ कर सकते हैं। दूसरा फ़ायदा इस स्टैंड को मेरे को देखने को ये लगता है कि यहाँ पे अगर आप गीले बर्तन भी रख देंगे तो पूरी तरीके से नीचे ड्रेन हो जाते हैं और कहीं भी आपको पूरा जो स्टैंड है ना वो 360 डिग्री में आपको देखने को मिलता है, तो कहीं भी गंदगी अगर ज़रा सी भी लगी होगी ना तो आप ईजिली रीच कर सकते हैं और इसको क्लीन कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, तो ये ओपन रहेगा, किचन को एक तरीके से बंद टाइप का नहीं रखता है। और साथ ही साथ ये स्टैंड जितने भी साइजेस के आपको वैरायटी सिंगल सिंगल शेल्फ्स भी अगर आप चाहें तो इसकी बन जाती है। तो ये वाला स्टैंड मुझे लगता है कि एक तो प्राइस के हिसाब से किफ़ायती रहता है, डिज़ाइन के हिसाब से आपके लिए काफ़ी इजीली यूटिलिटी के साथ रहता है और साथ ही साथ रस्ट फ्री होता है। कहीं भी पेंच वाला सिस्टम नहीं है कि कभी यहाँ का पेंच ढीला हो रहा है, कभी यहाँ का पेंच ढीला हो रहा है। आप अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। प्लस अगर ट्रांसफरेबल जॉब है तो इसी के अंदर आप अपने यूटेंसिल रख के इसको ढंग से व्रैप करके कहीं भी ऑल इंडिया शिफ्ट कर सकते हैं। तो एक बार इसका 360 डिग्री व्यू दे देता हूँ, अलग अलग स्टैंड फिर से दिखा देता हूँ, फिनिशिंग दिखा देता हूँ और फिर आप लोगों पे छोड़ देता हूँ कि आप लोग को कैसी रिक्वायरमेंट है और भी अगर किसी डिटेल की ज़रूरत है, किसी साइज़ की ज़रूरत है, किसी मटेरियल की जानकारी की ज़रूरत है तो वो ज़रूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिएगा। तो सबसे पहले मैं आप इस स्टैंड को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, ये नीचे की तरफ का जो ये स्टैंड है ये आपको देखिए यहाँ पे मिल जाती हैं आपको स्पून के लिए स्पेस, यहाँ पे मिल जाती है प्लेट और थाली के लिए स्पेस। ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है यहाँ पे देखिए नीचे से सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पे ग्लास रखने के लिए स्टैंड्स मिलते हैं। एक ये सपोर्ट आपका होता है जो कि आप जब भी नीचे रखेंगे स्टैंड को तो ये नीचे से स्क्रैचेस नहीं देगा। और चीज़ आपको बता देता हूँ, और यहाँ पे आपको मिल जाती है, ये देखिए ये साइड व्यू है इस स्टैंड का, जिसमें यहाँ पे आपको हैंगिंग्स मिल जाती हैं। तीन हैंगिंग्स यहाँ पे मिल रही हैं। अगर बड़ा स्टैंड होगा तो यही हैंगिंग्स छः हो जाएंगी और शेल्फ्स भी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। और बैक साइड की बात करते हैं तो आपको हैंगिंग के लिए यहाँ पे फोर स्पेसेस मिल जाती हैं। यहाँ पे चार स्पेस मिलेंगी आपको वॉल हैंगिंग के लिए, जिसको किसी भी इलेक्ट्रीशियन से अगर आप बराबर तरीके से ड्रिल करा लेते हैं ना तो भारी से भारी यूटेंसिल भी आप रखेंगे तो नुकसान नहीं है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसमें आप चाहें तो ये देखिए, अगर इसके मैश की बात करते हैं तो इतना छोटा कोई भी बर्तन नहीं होता जो इसके नीचे से चला जाए। तो यहाँ पे इतनी छोटी सी स्पेस जो यहाँ पे दी रहती है, ये काफ़ी सही रहती है और स्टैंड को मजबूत बना देती है। तो यहाँ पे भगोना रखिए, कुकर रखिए, तो बिल्कुल भी इधर उधर मूव नहीं करता, क्योंकि दोनों तरफ से आपको सपोर्ट मिल जाता है। और सपोर्ट के साथ साथ इसमें इसी मटेरियल में आपको माइक्रोवेव स्टैंड्स और भी बहुत सारे स्टैंड्स बनते हैं, जिसकी वैरायटी मैं आगे ज़रूर आपको दिखाऊंगा। तो आपको ये स्टैंड कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, और ये वाकई में बेहतर है पुराने स्टैंड से कि नहीं, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम आपको पहले के स्टैंड में फेस करनी पड़ती थी वो यहाँ पे मुझे सॉल्व होती हुई दिख रही हैं। तो इसके साइजेस को लेके, इसके डिज़ाइन को लेके और भी डिटेल्स आपके साथ आगे शेयर करते रहेंगे। और मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक Lucknow Locals को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस टाइप के यूटेंसिल्स आगे और भी आने वाले हैं, बेहतर यूटेंसिल्स आने वाले हैं। तो आप लोग की जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। Thank you so much, keep supporting us.